Hello friends, I am Indrajeet and you are very welcome my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की चौदह सौ अट्ठावन पदों पर इसका REQUIREMENT है वो जारी हो चुका है। ओके, यहाँ पर स्टेनोग्राफर और हेड कांस्टेबल की पोस्ट है। ओके, नोटिफिकेशन के माध्यम से आप लोगों को कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ, क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, ओके, क्या फीस पेमेंट है वो लगने वाली है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन इस वेबसाइट पर आकर के आप चेक कर सकते हैं। वेबसाइट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। ओके, ये आप देख सकते हैं REQUIREMENT पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए requirement of the police of stenographer and head constable 2022 in CRPF के पदों पर वैकेंसी है। ओके, यहाँ पर मैं डिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके जो नोटिफिकेशन है ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ डाउनलोड करता हूँ। ओके, बहुत अच्छी भर्ती है फ्रेंड्स, आप इस वैकेंसी में फॉर्म जरूर फिल कीजिएगा। ओके, नोटिफिकेशन के माध्यम से आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप जो जानकारी है वो देने वाला हूँ। तो यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है यहाँ पर ओपन करूँगा। अब देखिए फ्रेंड्स, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और मैंने डाउनलोड कर लिया है centre reserve police forces का। एक advertisement for requirement of stenographer and head constable की पोस्ट है। ओके, हेड कांस्टेबल की क्वालिफिकेशन देखिएगा और स्टेनोग्राफर की क्वालिफिकेशन देखिएगा, दोनों के अलग है। ओके, जो हेड कांस्टेबल की क्वालिफिकेशन है दसवीं पास कैंडिडेट है वो अपना फॉर्म में फिल कर सकते हैं। स्टेनोग्राफर वालों के लिए ओके, स्टेनोग्राफर का सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। अब यहाँ पर देखिए इसके ऑनलाइन फॉर्म फिलअप की बात करूँ तो 4 जनवरी 2023 से आप अपना ऑनलाइन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। 25 जनवरी 2023 इसकी लास्ट डेट है। ओके, इसी नोटिफिकेशन में इसकी वेबसाइट भी दे रखी है कि आप इस वेबसाइट पर आकर के अपना फॉर्म है वो फिल करेंगे। अब यहाँ पर वैकेंसी देखिए मेल फीमेल की, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनोग्राफर की पोस्ट देखिए। टोटल पोस्ट की बात करूँ तो यहाँ पर 143 यहाँ पर स्टेनोग्राफर की पोस्ट है। हेड कांस्टेबल की बात करूँ तो यहाँ पर टोटल पोस्ट 1315 पोस्ट है। ओके, यहाँ पर ज़्यादा भर्ती है तो आप हेड कांस्टेबल में फिल करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा क्योंकि इसमें ज़्यादा पोस्ट है। लेकिन अगर आपकी क्वालिफिकेशन स्टेनोग्राफर से है तो आप स्टेनोग्राफर से भी फिल कर सकते हैं, लेकिन हेड कांस्टेबल की ज़्यादा पोस्ट है। सैलरी की बात करूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो स्टेनोग्राफर की पोस्ट है इसमें सैलरी है उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से बानवे हज़ार तीन सौ रुपये यहाँ पर इसकी सैलरी रहने वाली है। हेड कांस्टेबल की बात करूँ तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से स्टार्ट होगी और इक्यासी हज़ार सौ रुपये इसकी फीस पेमेंट है। ओके, इसकी सैलरी है आपको मिलने वाली है।
अब यहाँ पर एज लिमिट की बात कर लेते हैं। ओके, अठारह वर्ष से पच्चीस वर्ष के जो कैंडिडेट है, महिला पुरुष है, वो अपना फॉर्म में भर सकते हैं। ओके, आपका जन्म छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे से लगाकर, ओके, यहाँ पर लास्ट है पच्चीस जनवरी दो हज़ार पाँच तक के फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर कुछ छूट भी दे रखी है। Okay, S T S C O B C के लिए और एक सर्विस कैंडिडेट है, इनके यहाँ पर कुछ छूट दे रखी है। अब यहाँ पर देखिए कौन कौन फॉर्म भर सकते हैं। दसवीं पास होना यहाँ पर अनिवार्य है, टेंथ प्लस ट्वेल्व कैंडिडेट वो अपना फॉर्म में भर सकते हैं। ओके, क्वालिफिकेशन आपने देख लिया होगा, टेंथ प्लस ट्वेल्व वाले कैंडिडेट है वो अपना भर सकते हैं फॉर्म। ओके, तो चार जनवरी 2023 से इसके फॉर्म में स्टार्ट हो रहे हैं, यहाँ पर स्पष्ट रूप से दे रखा है। ओके, 25 जनवरी इसकी लास्ट डेट है। इसकी एग्ज़ाम की बात करूँ, एडमिट कार्ड की बात करूँ तो इसका एग्ज़ाम है पंद्रह फरवरी 2023 से इसका जो एडमिट कार्ड है वो आ जाएगा और 22 से लगाकर 25 फरवरी 2023 तक इसका कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम है होने वाला है। ओके, तो यहाँ पर आप ये नोट कर सकते हैं इसका एग्ज़ाम कब होगा और प्रवेश पत्र आप कब से इसका डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है फ्रेंड, क्वालिफिकेशन की बात मैंने कर ली है कि दसवीं बारहवीं पास होना अनिवार्य है। ओके, अब उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपकी सैलरी की बात हो गई है, ओके, पोस्ट की बात हो गई है। अब ऑल इंडिया के कैंडिडेट है वो अपना फॉर्म भर सकते हैं। ओके, आप किसी भी राज्य के रहने वाले हो, आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए एस टी एस सी के लिए पाँच वर्ष की छूट है। ओके, और जो ओ बी सी है उन्हें तीन वर्ष की छूट है, एक्स सर्विसमैन के लिए भी तीन वर्ष की छूट है। और यहाँ पर आप छूट अपनी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वैकेंसी में ज़रूर फॉर्म है वो फिल कर दीजिएगा। ओके, अदर जो डिटेल है जैसे कि फ़ीस पेमेंट की बात करूँ तो आपकी फ़ीस पेमेंट है वो जनरल कैंडिडेट है, ओ बी सी है और ई डब्ल्यू एस है, इन्हें सौ रुपये की फ़ीस पेमेंट है वो लगने वाली है। और जो एस सी एस टी है उनको यहाँ पर फ़ीस पेमेंट है वो नहीं लगने वाली है। ओके, तो इस वेबसाइट पर आकर के अपना फॉर्म है वो भर सकते हैं। ओके, यहाँ पर आप फ़ीस पेमेंट है वो देख सकते हैं कि किन किन कैंडिडेट को अपनी फ़ीस से वो भरनी रहेगी। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑल स्टेट है। ओके, आपका एग्ज़ाम सेंटर यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम है वो कहाँ पर होगा। आप स्टेट देखिएगा और जिस भी स्टेट के आप रहने वाले हो, ओके, वहाँ पर आपका जो एग्ज़ाम सेंटर है वो आपको मिल जाएगा।
ठीक है फ्रेंड्स, अदर डिटेल्स यहाँ पर देखिए। देखिए एग्जाम सेंटर में आप देखिए किस प्रकार से देखेंगे, जैसे कि आप मध्य प्रदेश के हो तो आप एग्जाम सेंटर में देखेंगे भोपाल, इंदौर, जबलपुर, सतना और उज्जैन, ये आपका एग्जाम सेंटर है वो रहने वाला है। ओके, यहाँ पर आप शेड्यूल देख सकते हैं। यहाँ पर जो एग्ज़ाम होगी बाईस से अट्ठाईस फरवरी की, इसका जो सिलेबस है आप देख सकते हैं। कुल प्रश्नों की बात करें तो सौ यहाँ पर प्रश्न आपके रहने वाले, सौ मार्क के, एक प्रश्न एक नंबर का रहेगा। नब्बे मिनट का आपको समय है वो दिया जाएगा और ए बी सी डी के चार सेक्शन आपके रहने वाले और यहाँ पर आपकी जो नेगेटिव मार्किंग है वो भी रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, आपको जितनी भी जानकारी है वो मिल चुकी होगी। मैं अपना वीडियो यहीं समाप्त करूँगा। वेबसाइट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ओके, हाइट की बात कर लेता हूँ, लास्ट टॉपिक है। तो आपकी जो, अगर आप यहाँ पर मेल है कैंडिडेट है तो उनकी हाइट है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर जो S C S T candidate है उनको एक सौ बासठ पॉइंट फाइव जो सेंटीमीटर है उस उतनी हाइट होनी चाहिए, यहाँ पर उनको छूट दे रखी है। ठीक है, महिला कैंडिडेट की बात करूँ तो एक सौ पचपन सेंटीमीटर उनकी हाइट होनी चाहिए और जो एस सी एस टी की महिला है, एस सी एस टी की, उन्हें एक सौ पचास सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए, यहाँ पर उनको छूट दे रखी है। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you friends.